गाइस मैंने एड्स 13 उपन कर लिया है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि मेरी टू विक्स की जो अर्निंग है 1842 डालर है तो रुको जरा सबर गरो तो यह मैं अभी वीडि़रा भी आपको करके दखाऊंगा और आपने किस तरह अर्न करने यह भी मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो वीडियो को स्ब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो लोग कहते हैं कि आप रीफरेश नहीं करके दखाते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि अभी मेरी कितनी अर्निंग है तो मैं रीफरेश पे क्लिक करता हूँ तो अभी आपके सामने मैंने यहां पे रीफरेश की है और रीफरेश करने के बाद यहां पे आप देख सकते हैं कि मेरी कितनी अर्निंग आ चुकी है ठीक है घजब बेज़ती है अभी एक डालर बढ़ा ही है लेकिन लोगों का यह कहना है क कि आप एडिटिंग करते हो लेकिन यहां पे देख सकते हैं कि मेरी एक डालर बढ़ गी है मजाया और मेरी इतनी जल्दी अर्निंग क्यों बढ़ गी है क्योंकि मैंने जो पोस्स लगाई है वो ट्रेंडिंग पोस्ट है ठीक है यहां पे देखें कि इस पे भी इसी तरह ही भर ढ़ने है जिस तरह मेरी अरंिंग ज्याधा हो रही है तो इसलिए मैं क्या करूँगा कै यहां पे मैं पेले विडुरा पे दिखा देता हूं बाद मैं आपको ट्रिक बताता हूं अरे वाग गूड अडिया तो यहां पे मैं अब जाकर भी दखा देता हूं और यहां पर USD में मेरे 3 डालर हैं और अभी मैं एड्स 13 में जा के दिखाता हूं और मैं विड्राप पे लगाता हूं अभी यहां पे देखें कि यह 9 बजे से 6 बजे तक मतलब के यह बैठते हैं तो अभी मैं मेरा जो ताइम हो रहा है अभी 10.30 का टाइम हो रहा है तो जब य करूं गा तो अभी फिलाल मैं क्या करूंगा कुछ देर वेट करता हूं क्रेघ तो तो गैज यहं पर आप डेक सकते हैं के इसका जो विडरा था मैंने लगा दिया था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं के अभी जो मेरी णिंग्रोष और ही है यह 4 डालर ऑ और है अभी मैंने वहाँ पर Refresh नशी है इसलिए क्यूंके मैंने आपको प्रूफ दो हे दा तो यहांपे देखें वह तर फृक्राप्षा ंटाओं तो यहां पर Refresh पर क्लिक करता है यहां पर देखें के अभी मेरİ जो इर्णिंग है यहां पर कितनी हो Чकिए 0.11 हो चुकी है ठीक है पहले जो अर्निंग थी आप देख सकते हैं के 00 थी तो मैं अभी ब्लोगिंग की तरफ चलता हूं तो यहां पर ब्लोगर में आने के बाद यहां पर देखें के मैंने यह जो पोस्ट लगाई थी इसकी वज़ा से मुझे ज्यादा अर्निंग मिली है इस यह वाला एड़ भी मैं आने वाले टाइम में आपको बताऊंगा लेकिन वह कुछी देर मैं इस लिए लगाता हूं क्योंकि उसे ज्यादा अर्निंग मिलती है यह सबी एड़ जितने आपको अर्निंग देगा ना वह एक एड़ उतनी अर्निंग देता है ठीक है तो वह भी और दो या तीन दिन के बाद यह जो है पोस्ट मैंने डिलीड करके तो रिये अपलोड करनी है इसलिए क्योंकि मुझे एडसन में कोई कोपी राइट सट्राइक गएरा या कुछ इस तरह का कोई प्रोब्लम गएरा ना हो तो इसलिए मैं क्या करूंगा कि जब यह वीडियो मैं अपलोड करूंगा तो इस पोस्ट को मैं डिलीड कर दूंगा क्यूंकि मैं जो भी चीज़ बताता हूं वो आप कोपी करना स्टार्ट कर देते हैं मैंने सिर्फ और सिर्फ एक थीम बताई थी यह वाली जो थीम मैंने फ्री में डानलोड करने के लिए बताई थी तो मैंने अपने आपको स्क्यूर करने के लिए ये काम किया है अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक का देना चैनल को सब्सक्राइब का देना मैं मिलता हूं अगली वीडियो में ठैक्स पर वाचिंग